आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है, एक व्यक्ति किसी वस्तु को देख रहा है, यदि वह एक उत्तल लेंस को अपनी आँख के आगे रख ले तो क्या उसे वस्तु बड़ी दिखेगी? तो आइए दोस्तों इसे चित्र के माध्यम से समझते हैं। तो देखिए, यह क्या रखा है, नेत्र के सामने एक उत्तल लेंस रखा है। उत्तल लेंस की एक प्रॉपर्टी होती है कि वस्तु जैस, जैस जितनी दूरी पर रखी होती है उसके अनुसार क्या करता है, यह प्रतिबिंब का निर्माण करता है। अगर वस्तु अनंत पे रखी हो, ठीक है, मान लीजिए कि अगर वस्तु कैसी है, अनंत पे रखी है, तो आने वाली जो किरणें होगी वो कैसी करेगी, इसको एक केंद्र पे करेगी, अर्थात क्या करेगी, इसको थोड़ा पसार देगी, अब सॉरी मतलब इसको क्या करेगी, एक अभिकेंद्रित करेगी किसी एक पॉइंट पे, ठीक है। मतलब वो, वो पॉइंट कौन सा होता है, फोकस पर। उसके पहले ही अगर मान लीजिए कि उसके पहले ही क्या रखा है हमारे पास में, नेत्रिका लेंस भी है, तो नेत्रिका लेंस पर टकराने के पश्चात क्या हो जाएगी, वह इसका प्रतिबिंब थोड़ा और छोटा बना देगी, ठीक है। तो मान लीजिए कि यह कोई अनंत से आई आने वाली जो किरणें थी, प्रकाश किरणें थी, वह अभी अभी सॉरी वह किस पे, नेत्रिका लेंस पर आई और यह कुछ नेत्रिका लेंस ने कुछ उसको इस तरीके से उसके फोकस पे मिला दिया, ठीक है। तो रेटिना के ऊपर इसका क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। अगर वस्तु बहुत, मतलब मान लीजिए वस्तु जो है और वस्तु मान लीजिए कि कहाँ रखी है, फोकस और मुख्य जो मुख्य बिंदु है उसके मध्य रखी है, तो प्रतिबिंब कैसा बनेगा, जो वह आकार में काफी बड़ा बनेगा। तो हम लोग कह सकते हैं कि जैसे जैसे हम लोग वस्तु की पोजीशन चेंज कर रहे हैं, अर्थात हम लोग वस्तु की क्या कर रहे हैं, हम लोग वस्तु की बार बार स्थिति चेंज कर रहे हैं, तो बनने वाला प्रतिबिंब भी कैसा हो रहा है, उसके हिसाब से बदल रहा है और वह रेटिना के ऊपर उसकी उसकी तरह छवि बना रहा है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें एक स्वस्थ मनुष्य की, ठीक है, एक स्वस्थ मनुष्य की बात करें, स्वस्थ मनुष्य की आँखों की बात करें, तो उसके लिए हमेशा प्रतिबिंब रेटिना पर ही बनेगा, परंतु यह डिपेंड करेगा कि जो उत्तल लेंस है उसके सामने, अर्थात उसके जो सामने जो वस्तु रखी है, वस्तु की परिस्थिति क्या है, वस्तु कितनी दूरी पर रखी हुई है, ठीक है। तो वस्तु की दूरी और लेंस की नेत्र से दूरी पर भी निर्भर करता है। अर्थात हम लोग कह सकते हैं कि यदि एक वस्तु को कोई व्यक्ति देख रहा है और वो उत्तल लेंस को अपनी आँखों के आगे रख ले, तो जो वस्तु है वो बड़ी दिखेगी या छोटी दिखेगी, तो यह डिपेंड करता है कि वस्तु किस पे, जो हमारा जो लेंस है उससे कितनी दूर पे रखी। जैसे अनंत पे रखेगी तो क्या हो जाएगा, वह अभिकेंद्रित करेगी, उसको फोकस कर अभिकेंद्रित करने की कोशिश करेगी और जो उत्तल लेंस है ये क्या करेगा, यह रेटिना पे उसकी छवि बनाने की कोशिश करेगा। क्योंकि हमारा क्योंकि हमारा जो आंखों का लेंस होता है वह क्या करता है, वह अपनी फोकस दूरी एफ ई को क्या कर लेता, एफ ई को एडजस्ट कर लेता है आने वाले प्रकाश किरणों के हिसाब से, ठीक है। अगर सामने उत्तल दर्पण रखा है और वो किसके वो बहुत नज़दीक रखा हुआ है, अर्थात उत्तल दर्पण का जो फोकस है एफ नॉट का मान अगर एफ ई के मतलब एफ ई के एरिया में रखा हुआ है तो उसके कारण क्या होगा, जो यहाँ से जो आने वाली प्रकाश किरण है वो ज़्यादा विचलित नहीं होगी, वह सीधे ही नेत्रिका लेंस के संपर्क में आएगी और उसके हिसाब से प्रतिबिंब बनाएगी। परंतु अगर जो उत्तल दर्पण है वह नेत्रिका लेंस से थोड़ा आगे रखा, जैसे कि एक छोटा सूक्ष्मदर्शी होता है जिससे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कॉपी या पुस्तक के जो वर्ड्स होते हैं, छोटे छोटे जो अक्षर होते हैं, उनको पढ़ने में जो सूक्ष्मदर्शी उपयोग किया जाता है, ठीक है, तो उन सूक्ष्म उन सूक्ष्मदर्शियों में क्या होता है दोस्तों, उन सूक्ष्मदर्शियों को उसकी जो फोकस लेंथ और उसकी जो दर्प वस्तु से दूरी है उसको क्या किया जाता है, एडजस्ट किया जाता है। उसके कारण क्या होता है, जो बनने वाला प्रतिबिंब है वो भी कैसा बनता है, उसके हिसाब से बनता है। तो हम लोग ऐसा नहीं कह सकते कि अगर वस्तु की व्यक्ति किसी वस्तु को देख रहा है और वह एक उत्तल दर्पण उत्तल लेंस को अपनी आंखों के आगे रख ले तो वस्तु बड़ी दिखेगी या छोटी दिखेगी, यह डिपेंड करता है कि वस्तु कितनी दूर है, अर्थात उत्तल दर्पण से वस्तु कितनी दूर है यह डिपेंड करेगी। वरना नॉर्मली जो एक केस होता है उसमें वह कैसे बिहेव करती है, वह एक सूक्ष्मदर्शी की भांति बिहेव करेगी, ठीक है, सूक्ष्मदर्शी की भांति बिहेव करेगी, अर्थात क्या करेगी, चीजों को आवर्धित करके दिखाएगी, ठीक है, आवर्धित करके दिखाएगी। और ऐसा क्यों होगा, क्योंकि अगर जो लेंस है उसके जो मुख्य मुख्य बिंदु है वहां से फोकस के बीच में अगर कोई वस्तु रखी हुई है तो जो उस, उसके द्वारा जो बनने वाला प्रतिबिंब है वो कैसा बनेगा, आवर्धित बनेगा, ठीक है। तो हम लोग कह सकते हैं कि यदि कोई व्यक्ति किसी वस्तु को देख रहा है और वह एक उत्तल लेंस को अपनी आंखों के आगे रख ले तो क्या होगा, दो केसेस होंगे कि यह डिपेंड करेगा कि वह फोकस जो नेत्र से लेंस की दूरी कितनी है और वस्तु की दूरी कितनी है, या तो दूसरा केस है उसमें क्या वह एक सूक्ष्मदर्शी की भांति बिहेव करेगा जिसमें वस्तु क्या हो जाएगी, आवर्तित हो जाएगी। तो यही हमारे प्रश्न का उत्तर था दोस्तों, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।